कि मुंबई का नाम लेते ही हमारे दिमाग में चार नाम आते हैं मुंबई देवी हाजी अली सिद्धी विनायक और मरिन राइब हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं चैनल लकीज कॉर्णर आज हम जा रहे हैं सिद्धी विनायक मंदीर जो मुंबई के प्रभादेवी में हैं तो चलिए आप सब मेरे साथ में कीजिए सिद्धी विनायक के दर्शन फाइनली हम लोग पहुँच गए हैं मंदीर अब चलते हैं अंदर मंदीर के अंदर फूल और प्रशाद के बहुत सारी दुकाने हैं इसमें से आप लेकि बपा को चरहा सकते हैं आप सबको तो पता ही है कि बपा को मोधक बहुत पसंद है तो आप मोधक जरूर चराना और यहां पर दुकानों में बपा की बहुत सुंदर-सुंदर मुर्थिया मिलती हैं जो आप जरूर लेना गनपती पपा के अनेक रूप है और उन में से सबसे लोग प्रिय रूप है सिद्धी विनायक का जो भी यहां आता है खाली हात नहीं जाता यहां पर सबकी मनुकामनाय पुरी होती है और यहां पर बहुत भीर होती है खासकर मंगलवार और रविवार को तो बहुत भीर होता है आज तो भीर कम है लकिली आप भी यहां आना और आप भी मन्नत मांगना और वो जरूर पुरी होगी क्योंकि कहा जाता है कि पप्पा बहुत जल्दी प्रशन्न हो जाते हैं मगवान गनेज का हिंदू धर्म में बहुत महत्व है मानेता है कि हर नए काम के पहले इनका पूजन अनिवारे है यही कारण है कि कई बरे स्टार जैसे अमिताब बच्चन या क्रिकेटर जैसे सचीन तेंदूलकर यहां अक्सर आते रहते हैं यहां सिद्धी विनायक मंदिर के अंदर चांदी से बनी चूहो की मुर्तिया है ऐसा माना जाता है कि आप अगर अपने इच्छा इनके कानों में बोलते हैं तो वो बप्पा तक जल्दी पहुचा देते हैं और आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाती है आप भी जब यहां आए दर्शन के लिए तो ऐसा जरूर कीजेगा आपकी भी मनोकामना बहुत जल्द पूरी होगी तो चलिए फ्रेंड्स मैं करती हूँ अपने ब्लॉग का एंड आप सब के लिए बबाई एंड टेक केर गनपती बपा मोर्या मंगल मूर्ती मोर्या बवोटHEN भी मुल मुट होगी लिए खड़ाट Macht रविख प्रीं वड़ लेृँ धर दो ुच कि लिएचझे हो Caleb ख़ँ हो छोगी मुट कि क्म睹 तो ख़च़्या ग्म आपती आपस्ण